हेलो दोस्तों स्वागत आपका फिर से एक और नई वीडियो में दोस्तों पिछली वीडियो में हमने civil engineering का छोटा सा introduction लिया था आज हम उस introduction को थोड़ा सा expand करेंगे तो आज हम बात करेंगे कि कितने types के construction field में होते हैं तो बने रही वीडियो के साथ आज शुरू करते हैं दोस इसे बताने की कोई जरूत नहीं है क्योंकि इसे आप सब पर ही चीत हो आप जहां रहते हो जहां खाना खाते हो जहां सोते हो उसी को building कहते हैं और इसको बनाना ही building construction होता है और यह जो building construction होता है यह सबसे ज़्यादा important होता है अभी सबसे ज़्यादा important क्योंता है क्योंकि building एक ऐसा construction type है, जिसमें सब भी RCC जो practices होती हैं, जैसे beam की, column की, staircase की, और आपकी footing की, आपकी slab की, और आपकी wall की, इस सारी practices इसमें हो जाती हैं. यानि आप जो complete RCC डिजाइन पढ़ते हो, civil basics में, उसका पूरा application है, पूरा practical आपको building construction के दोरान देखने को मिल जाता है, लेकिन अब बात करते हैं कि, क्योंकि दोस्तों कोई भी construction होता है, कैसा भी construction होता है, beam, column, slab, footing, ये सब में common होती है, इसलिए मेरा suggestion यही रहता है, जिस भी student को construction line में जाना हो, उसे सबसे पहले building construction से start करना चाहिए, क्योंकि वहाँ से उसके सारे basics clear हो जाते हैं, अब आपको करना यही है, अगर आपको building engineer बनना है तो, रोज के दो गंटे या एक गंटे निकालना है, और ये एक ऐसा construction होता है, जो कि अपके घर के पास भी, आपके nearest place पे भी चलता रहता है, आपको वहाँ जाना है, और एक गंटा वहाँ पर काम देखना है, आपको मातर थोड़ा सा काम देखने से भी बहुत सारी knowledge हो जाएगी, और दोस्तों कुछ काम ऐसा होता है, जो आपको मिस्त्री से भी सीखना पड़ता है, तो इसमें संकोच ना करें कि यह हम लेवर वाला काम क्यों कर रहे हैं, अगर आपको एक सचमें इंजिनियर बनना है, तो आपको सबसे काम सीखना ही पड़ेगा वाँपे, अब दोस्तों नमबर दो पर जो construction आता है, उसका नाम है highway construction, highway construction से भी आप सभी परिचित हो, जिस पर आप चलते हो, जिस पर highway vehicles चलते हैं, उसे road कहते हैं, उसी को highway कहते हैं, यह highway भी बहुत सारे types के होते हैं, जिसे street highway, national highway, international highway, बहुत सारे highway होते हैं, इन सब का construction करना भी highway construction कर रहता है, यह civil engineering का ही एक type है और इसे generally PWD, CPWD आधी construction करवाती है और अगर आप इस line में काम करना चाहते हो तो आपको एक license बर्माना होता है और फिर आप PWD या CPWD से tender ले सकते हो और फिर आप अपना इस field में आगे बढ़ सकते हो अब number 3 पर आता है railway construction अब आप सोचोगे या railway में तो mechanical engineer जाते हैं फिर civil water को क्या काम तो भाईया माना कि हमें railway का engine डिजाइन नहीं करने लेकिन उस engine को जिस track पर चलाना है वो तो हमें डिजाइन करना होगा कि उस track पर जो उसकी पटरियां होती है कितनी दूरी पर होंगी उस पटरी के नीचे जो sleepers होता है वो cement से बना होता है उसको भी हमें चेक करना होता है उसकी नीचे ballast यह नहीं फत्तर जो रहते हैं वो भी डाले होते हैं उसका भी हमें design करना होता है और फिर दोस्तों railway के platforms कौन बनाएगा railway की buildings कौन बनाएगा civil engineering तो बनाएगा इसलिए यह भी एक construction का part होता है अब दोस्तों number 4 पर आता है tunnel construction दोस्तों tunnel जिसे सुरंग कहते हैं राजा महराजाओं के समय से ही बनती आ रही है लेकिन अब इस field में बहुत सारी research होई है और techniques बहुत अच्छी आई है बड़ी-बड़ी machines से आजकल बहुत जल्दी सुरंगे भी बनाई जा रही है दोस्तों जो tunnels होती है वो पाड़ों को काटके बनाई जाती है क्योंकि अगर बीच में पाड़ आ जाता है तो उसे पार करने में पूरा दिन लग जाता है इसलिए उस रास्ते को छोटा करने के लिए tunnel बनाई जाती है ताकि एक इस्थान से दूसरी स्थान तक पहुँच ज जिस पर हम लोग छड़ते हैं उतरते हैं यानि ब्रिज वहां बनाए जाता है जहां पर या तो railway track आ जाता है या फिर कोई river आ जाती है या फिर कोई गाटी आ जाती है वहां पर हम ब्रिज को बनाए जाता है ताकि रास्ता easily हम पार कर सके और अगर आज present time की बात करें तो technology technology बहुत advanced हो चुकी है various types के ब्रिज आ चुके है tension ब्रिज आ चुका है concrete ब्रिज आ चुका है steel ब्रिज भी बंदने लगे है दोस्तों बहुत टेक्निक आगे बढ़ गई है दोस्तों अब अगर number 6 की बात की जाए तो number 6 पर जो construction आता है उसे हम कहते है overhead construction और overhead construction बहुत dangerous construction होता ह है अब है dangerous क्यों होता है क्योंकि overhead construction vertical construction की category में आता है और इसकी height लगबक 70-60 fit होती है और उस height पर labor का काम करना बहुत risky हो जाता है और फिर इस construction की stability को भी maintain रखना बहुत जरूरी होता है क्योंकि इस पर lateral loads, winds load, earthquake load दोना apply होते हैं और building की stability down भी हो सकती है इसलिए इस condition में हमें high skilled engineer की requirement होती है जो कि इसके design को check करता है और इसे approval देता है अब दोस्तों बात करते हैं यह overhead होता क्या है तो दोस्तों आप अपने आसपास जो पानी की उची उची टंकियां जो देखते हो जहांसे पानी supply होता है उसी को हम overhead खहते हैं दोस्तों अब नम्मर साथ पर आता है dam construction दोस्तों dam इतना heavy construction होता है इतना बड़ा construction होता है आप यह समझो अगर dam का प्रस्ताव आ जाता है तो एक पल के लिए कम से कम बहुत hectares में भूमी साफ कर दी जाती है वहांके लोगों को विस्थापित किया जाता है क्योंकि dam इतना mega massive construction होता है उसके लिए बहुत ज़्या जैसे पानी को retain करके रखता है ताकि जहांपर जो areas है जहांपर जैसे जैसल मेर, बाड मेर बी कनेर या फिर जैसे राजस्तान में रेगस्तानी जो area वहांपर पानी की problems होती है तो dam के दौरा पानी को रोक के उसे कैनल के दौरा फिर वहांपर बेजा जाता है अब नंबर 8 पर आता है high-rise building दोस्तों high-rise building का construction आजकल common हो चुका है क्योंकि आज के time में horizontal जो construction है जगा इतनी बची नहीं इसलिए आज हम vertically move होते जा रहे हैं और ये construction इतना important है क्योंकि ये आजकल 70 माले से भी उपर की buildings का construction नॉर्मल जगाओं पर देखने को मिल जाता है और दुबई ज चेहर की बात की जाए जो कि अमेरिका में स्थित है वहाँ पर तो high-rise buildings बहुत सारी है वहाँ पर तो रोज एक high-rise building का construction का plan चलता रहता है इस field में आज बहुत तरक्की हो चुकी है दोस्तों नहीं नहीं टेक्निक्स आ चुकेंगी कैसे तरह से high-rise building को बनाया जाए किस तरह स उसको structure को ready किया जाए यह सब आप कोई करना है दोस्तों अगला construction आता है canal construction जिसे हम नहर भी कहते हैं नहर का उप योग इसलिए किया जाता है ताकि पानी को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाए जा सके ताकि जहाँ पर पानी available नहा हो वहाँ पर लोगों को पानी मिल स दोस्तों अब number 10 पर आता है underwater construction दोस्तों जिस तर से आज हम पूरी soil पर construction करते जा रहे हैं उसी परकार हमने एक नए technique develop कर लिये और आज हम पानी के अंदर की जो जमीन है उसका भी use करने लगे हैं और वहाँ पर भी हम चोटे-चोटे restaurants और halls का construction कर रहे हैं दोस्तों यह जो सा अब हम थोड़े-थोड़े करके चोटे-चोटे construction को भी list out कर लेते हैं तो दोस्तों civil engineering की अगला construction है water and oil tanks construction जो पानी के जो tanks बनाए जाते हैं CWR बनाए जाते हैं या फिर आप कह सकते होगी जो railway के जो tanks होते हैं जिनमें oil डाला जाता है उसका design करना भी बहुत जरूरी होता है अगला construction है reservoir construction आजकल दोस्तों reservoir जिसे हम जलासे कहते हैं आजकल वो भी artificially बनाया जा रहा है अगला construction है airport strips construction यानि जो हम हवाई जहाज में बैठते हैं न तो हवाई जहाज जिस पटी पे दोड़ता है उस पटी को यानि उस highway track को हम air strips कहते हैं और उसका construction करना भी civil engineering की category में आता है अगला construction है havers construction जिसे हम बंदरगा कहते हैं जहाँ पर जहाज की द्वारा सामान को उतारा जाता है उस platform को बनाना havers construction कहते हैं दोस्तों अगला construction है water resource engineering structure इसमें दोस्तों general क्या करते हैं divergent head works और cross drainage works को बनाया जाता है दोस्तों construction में अगर अगला type देखा जाये तो आता है steel construction जैनि जितने भी चीजे पढ़ी है जैसे हमने bridge पढ़ा है steel के overhead होते हैं उनको इसमें बनाया जाता है दोस्तों अगली चीज आती है waterworks waterworks में क्या होता है जो pipelines होती है जो अपनी supply lines होती है pipelines होती है severs होती है इनको इसमें design किया जाता है दोस्तों अगला आता है pollution remove techniques दोस्तों एक छोटा सा part होता है जिसमें हम civil engineering से जो material का waste होता है उसके दोरा environment कैसे pollute होता है और फिर इस pollution को कम कैसे किया जाता है इसकी कुछ techniques हम पढ़ते हैं दोस्तों अगला आता है design of tower foundation तो tower क्या होता है हम सब जानते हैं दोस्तों जैसे cell phone tower हो गया wifi tower हो गया या फिर windmill जिसे हम पवन चक्की कहते हैं उनका tower उनकी जो tower होते हैं उनकी जो foundation होती है उसको कैसे design करते हैं इनका base कैसे prepare किया जाता है ये भी civil engineering के अंदर आता है दोस्तों अगला construction आता है जो आप सबने सुना होगा green building construction ये latest construction ही है इसको आई होए हाली में लगबग 10 से 11 साल हुए है दोस्तों green building में क्या क्या जाता है कि एक green environment create क्या बिल्डिंग के साथसाथ उसे हम green building क्या होता है ये ये environment-friendly construction होता है दोस्तों अगला construction आता है SIPs की Buildings का अब आप को कि SIP Building यानि जो जहाज होता है उसमें जो Buildings होती है उनका Architecture लुप देना उन Buildings का construction करना उनके Joints को बनाना ये सारा काम भी Civil का ही होता है दोस्तों अगली चीज आती है आप एक Civil Engineer हो तो आपको Construction Design के बारे नौलेज होना चाहिए Construction Construction Design का मतलब होता है कि आपको School बनाना है, आपको Office बनाना है, आपको Flat बनाना है, आपको Compartment बनाना है अब इन में क्या क्या होगा कितने rooms होंगे, कितने toilets होंगे, कितने kitchens होंगे, ये सारी नौलेज आपको होनी चाहिए अगला आता है दोस्तों वास्तु सास्त्र दोस्तों वास्तु सास्त्र के बारे में भी आपको नोलेज होने चाहिए कि किस दिसा में घर हो, किस दिसा में हमारा कमरा हो, किस दिसा में हमारा मंदिर हो किस दिसा में हमारा लैटरिंग हो, किस दिसा में हमारा केचिन हो इसकी knowledge भी एक civil engineering को या civil engineer को होनी चाहिए दोस्तों अगला आता है basic architecture knowledge basic architecture knowledge हर civil engineering को होनी चाहिए दोस्तों अगला construction आता है different types of hall construction hall क्या होता है? एक ऐसा खुला area होता है जिसके ओपर छटडली होती है उस hall का construction कैसे किया जाता है? बहुत सारे types के hall होते है काज के भी hall आ गया है आजकल concrete के भी hall होते है steel के भी halls होते है इन सब का construction करना भी civil engineer का ही काम होता है अब दोस्तों अगला construction है design of artificial land अब आपको गी यह क्या है? तो पानी के उपर एक कितरिम island को बनाना यह कितरिम जमीन को बनाना ही artificial land construction होता है इसका सबसे अच्छा एक्जामपल Palm Jumira है जो की दुबाई में बनाया गया था दोस्तों अगला construction है construction of hilly areas hilly areas में हम कैसे buildings को flats को construction में करते हैं उसकी कुछ techniques होते हैं जिने हम इसमें पढ़ते हैं दोस्तों अगला construction होता है sports building का construction जैसे में stadiums आते हैं parks आते हैं इनका construction इसमें किया जाता है दोस्तों अगला construction है earthquake retaining construction इसमें हम bookamp से building को कैसे safe करते हैं उसके बारे में पढ़ते हैं और दोस्तों अगला आता है plumbing work plumbing work वही होता है है जो हम मेकानों में जोills में ड्राइंस चालते हैं नल की जो Pipe सोने लैंटरिंस के पाइप सोने कि उश्त के का जाता हैं जस्तों यह में हमारे सारे construction हो गए अब 57 शोट ऐसं चीजे निंका बता देते दोस्तों अगली चीज आती है Civil Construction Equipments दोस्तों Civil में कौन-कौन से Equipments यूज होते हैं यह आप सबको पता होना चाहिए किन-किन उजारों से हम Civil का का काम करते हैं दोस्तों अगला आता है Civil Construction Lab यानि Lab और Trees में कौन-कौन से Practicals किये जाते हैं यानि कौन-कौन से Test Perform किये जाते हैं Materials के उपर तब जाके वो Material Site पर जाता है उससे फिर Construction होता है दोस्तों मैंने आपको जितना भी अभी Detail दिया है यह सारे Detail अगर आपको थोड़ा-थोड़ा भी हो जाता है तो आप एक Perfect Civil Engineer हो तो इन सब के बारे में हम धेरे-देरे बात करेंगे तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि पढ़ना कैसे होता है Civil Engineering को अगर आपको एक Civil Engineer बनना है Engineer बनना है तो किस तरह किस प्रोसेस से हमें चलना चाहिए ताकि हम एक skilled engineer बन सके तो मिलते हैं अगली वीडियो में